सो, सबसे पहले हम बात करेंगे एवेन्यू सुपरमार्ट demart Share के बारे में। अगर हम आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो एक बहुत अच्छे तेजी देखने को मिला तीन सौ तीन परसेंट के। बाकी पिछले पाँच दिनों की बात करें तो आठ साढ़े आठ परसेंट की तेजी। अगर हम महीने भर की बात करें तो ग्यारह से लेकर लगभग पौने बारह परसेंट की तेजी, यानी कि पिछले कुछ दिनों से ये स्टॉक एक बहुत ही अच्छे खासे हमें परफॉर्मेंस दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, आने वाले टाइम में शायद से ये परफॉर्मेंस आपको और भी कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल सकता है। और उसके पीछे का रीज़न है दोस्तों एक बहुत बड़े ब्रोकरेज हाउस। सो कल के दिन इन स्टॉक को एक बहुत बड़े ब्रोकरेज हाउस ने, अगर हम सी एल एस सी की बात करें तो उन्होंने कवरेज किया कि आप इन स्टॉक को इस लेवल से बाय करके चल सकते हो और आने वाले टाइम में स्टॉक इस लेवल से आपको 26% के अपसाइड टारगेट दिखा सकता है। तो आपको मैं बार बार एक चीज़ मैं मतलब बताता रहता हूँ, कोई भी ब्रोकरेज हाउस अगर किसी भी स्टॉक के अपसाइड या डाउन साइड टारगेट देता है तो उसके पीछे का रीज़न भी वो ज़रूर मेंशन करता है। तो इन्होंने जो demart Share के जो टारगेट 26% के हिसाब से रेस किया कि 26% ये भाग सकता है, तो इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो अगर हम रीज़न की बात करें तो आप देख सकते हो कि सी एल एस ओ को ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में वो प्रोजेक्ट करके चल रहे हैं कि demart Share के जो स्टोर रहने वाले वो थ्री फोल्ड आपको इंक्रीज होते हुए देखने को मिल सकता है, जो कि एफ आई ट्वेंटी मतलब एफ वाई थर्टी फोर तक। अगर हम अभी कंपनी के करंट स्टोर की बात करें डीमार्ट कंपनी के, तो तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास है और 22 स्टेटों में प्रेजेंट है। तो अगर आप बोल सकते हो कि ये नंबर सी एल एस ओ को ऐसा लगता है कि आने वाले 10 सालों में एफ आई ट्वेंटी फोर में थर्टी फोर में तो लगभग ये आपको ट्रिपल होते हुए देखने को मिल सकता है, लगभग ग्यारह सौ बारह सौ तक भी स्टोर आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। और इन्हीं के चलते सी एल एस ने इसका टारगेट रेस कर दिया कि आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो और स्टॉक आने वाले टाइम में आपको 5100 के ऊपर जो आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो वाकई स्टॉक ये पाँच हज़ार तक जा सकता है, तो डेफिनेटली जा सकता है दोस्तों, क्योंकि अगर आप इसके परफॉर्मेंस को देखोगे तो एक साल में कितने 27% की रिटर्न, वो भी तब ये पिछले दो चार दिनों से एक मंथ में जो तेजी आया और यहाँ से जो ब्रेकआउट दिया तब जाके आपको पिछले एक साल में 27% के पॉजिटिव प्रॉफिट देखने को मिले। बट आज भी अगर देखा जाए तो स्टॉक टॉप लेवल से डाउन ही आपको देखने को मिलेगा। अगर आप रफली भी देखोगे तो लगभग 20% डाउन है, एग्जैक्टली देखोगे तो ये गिरावट आपको पच्चीस मतलब 25% की भी ऊपर देखने को मिलेगा। और इसके जो हाई लेवल है एकदम 5900 के 6000 के आसपास। तो डेफिनेटली ये सिर्फ जो सी एल एस ने टारगेट दे के पाँच हज़ार एक सौ जाएगा, सिर्फ पाँच हज़ार एक सौ नहीं दोस्तों, ये इसके जो पुराने लेवल है छः हज़ार के, ये भी ब्रेक होगा, सात हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार, बस धीमे धीमे करके जाएगा। क्योंकि एक टाइम पे अगर आप इसके लॉन्ग टाइम परफॉर्मेंस को देखोगे तो छः सात साल हुए लिस्टिंग कितने 600% की प्रॉफिट, तब सबको ऐसा लगता है कि इसने छः साल में 600% बना के दिया, तो आप हर साल ही ऐसे ही एक एक मतलब हर साल ही ऐसे ही हंड्रेड हंड्रेड परसेंट की रिटर्न बना के देगा। ऐसा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज से पाँच साल छः साल पहले ये कंपनी छोटी एक मिड कैप साइज की कंपनी हुआ करती थी। अभी ये कंपनी इतने भागने के बाद छः साल बाद अब इस कंपनी का साइज है तीन लाख करोड़ के मार्केट कैप है। इनके एक बहुत बड़े ब्लू चिप कंपनी है। तो इसकी जो ग्रोथ रहने वाले वो एक नॉर्मल एक एवरेज ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, जो कि पाँच साल में एक सौ बीस परसेंट, हंड्रेड परसेंट, एक सौ तीस परसेंट या फिर डेढ़ सौ परसेंट इस प्रकार के आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो कंपनी अभी धीमे धीमे आपको चलते हुए देखने को मिलेगा, बट एक लो रिस्क वाली कंपनी है, मैक्सिमम से प्रमोटर के पास है। और प्रमोटर कौन है वो आपको पता है कि राधा किशन दमानी जी, जो कि एक बहुत बड़े इन्वेस्टर भी है और एक बहुत बड़े बिजनेसमैन भी है। तो है आपके पास बिंदास बने रहना, सिर्फ फाइव थाउजेंड ही नहीं, धीमे धीमे करके जहाँ से स्टॉक गिरा है छः हज़ार ये लेवल भी जाएगा और फिर आपको छः आठ हज़ार, दस हज़ार, बारह, पंद्रह हज़ार भी आपको लॉन्ग टाइम में जाते हुए देखने को मिल जाएगा। अच्छी कंपनी, आप बिंदास होकर बने रह सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें तो एक कमाल की कंपनी एफएल इंडिया लिमिटेड। अगर हम आज के दिन के परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें भी दो से लेकर ढाई परसेंट की तेजी, पाँच दिनों की बात करें रफली पाँच सौ पाँच परसेंट। और अगर हम निचले स्तर से बात करें, मतलब हाल ही में जो स्टॉक में गिरावट आया था तो उस लेवल से स्टॉक में पिछले दो दिनों में आठ साढ़े आठ परसेंट के एक अच्छे खासे में रिकवरी, मतलब रिकवरी भी दिखाते देखने को मिले। बट आज भी देखा जाए ये स्टॉक डाउन ही है और ऐसा नहीं कोई फर्स्ट टाइम ऐसे रिकवरी दिखा है, पिछले तीन सालों से स्टॉक ऐसे ही परफॉर्मेंस दिखा रहा है। नीचे आते हैं हज़ार पे, फिर जैसे हज़ार पे आते हैं अच्छे खासे बाइंग आते हैं, फिर अगेन स्टॉक में गिरावट आता है, फिर हज़ार पे आते हैं, फिर अगेन बाइंग आता है। और पिछले अगर आप चार्ट पैटर्न को देखोगे टेक्निकली कैंडलस्टिक लगा के, तो ये आपको और भी प्रॉपर नजर आएगा। तो ये चीज़ें बहुत दिनों से हम देख रहे हैं। बट कंपनी की बात करें, कंपनी बहुत सॉलिड है। तो किसी को अगर मिड कैप के बारे में डिसीजन लेनी है कि किसी आपको मिड कैप मतलब मिड कैप स्टॉक में आपको जाना है, तो ये एक तो तीन साल से स्टॉक चला नहीं है जो कि एक लंबे कंसोलिडेशन में है। दूसरा स्टॉक आज भी टॉप लेवल से पच्चीस परसेंट डाउन है। ऐसे स्टॉक को पिक करना होता है जिसके बिजनेस मॉडल भी कमाल के और स्टॉक टॉप लेवल से डाउन भी है और स्टॉक और तीन साल से स्टॉक चला भी नहीं। और जब कोई स्टॉक गिरने के बाद ऐसे लंबे कंसोलिडेशन में रहता है ना, तब उसमें एंट्री लेना होता है, वो भी स्टडी करके। जब रॉकेट बन जाएगा ये पंद्रह सौ के लेवल ब्रेक करके दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार तक स्टॉक अपने आप भाग जाएंगे, तब मतलब तब बाय करके तब तो पूरी दुनिया आ जाएगा बाय करने के लिए। तब ऐसा आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आपको बाइंग करना है तो अभी करंट टाइम में, करंट लेवल पे अभी चाहो तो आप इसके बारे में डिसीजन ले सकते हो। कंपनी बहुत सॉलिड है। एड से रिलेटेड कंपनी के हमें बिजनेस देखने को मिल जाता है। और आपने देखा कि पिछले दो तीन साल जो एड एडवर्टीजमेंट मार्केट है उन्होंने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया। उसके पीछे का रीज़न भी है जो कि आप देख सकते हो कि कंज्यूमर कंपनी ने बहुत ही लेस स्पेंड उन्होंने किया इस एडवर्टीजमेंट मार्केट के ऊपर। उसके पीछे का रीज़न है कि भाई इकोनॉमिक स्लो डाउन के चलते, इकोनॉमिक जो डाउन टर्न हमें देखने को मिला उसके चलते जो कंपनी जितने ज़्यादा स्पेंड करना चाहते थे एडवर्टीजमेंट में, खासकर डिजिटल वाले, उनमें उन्होंने कुछ खास स्पेंड नहीं कर पाए। तो उन्हीं के चलते जो एडवर्टीजमेंट वाले मार्केट है एफरिन जैसे कंपनी, उनकी भी परफॉर्मेंस हम पिछले दो साल से एक म्यूटेड ग्रोथ ही देखने को मिले। बट आने वाले टाइम में कि इनका यह मानना है कि आप बिजनेस में अच्छे खासे कम बैक आ रहे हैं, तो आप बोल सकते हो कि आने वाले टाइम में कंपनियाँ बहुत अच्छे खासे आपको एक मतलब आपको स्पेंड करते हुए देखने को मिल जाएगा। और ये डेटा, ये जो एडवर्टीजमेंट मार्केट है वो एट से लेकर नाइन परसेंट के सी ए जी आर से 2018 तक आपको परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिल सकता है, जिनमें affle India जो पिछले तीन, दो साल तीन साल से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिखा, अब शायद से इनके एक अच्छे खासे दिन आ सकता है और ये कंपनी का अच्छे खासे फिर से परफॉर्मेंस ये दिखा सकता है। अच्छी कंपनी दोस्तों, कंपनी ऐसे नहीं कि स्टॉक दो तीन साल से चला ही नहीं तो कंपनी ख़राब है, तो इनके बिजनेस उस प्रकार के नहीं। आप कंपनी के नंबर को भी देखोगे तो दो तीन साल से आपको ऐसे ही म्यूटेड कंसोलिडेशन में देखने को मिलेगा। तो कंपनी को आप शायद से कंपनी के बिजनेस में एक फिर से आपको कम बैक देखने को मिलेगा और उसके बाद स्टॉक, स्टॉक में भी एक शानदार आपको रैली देखने को मिलेगा। तो अगर आप के पास ये स्टॉक है, अभी तक आप बने हो तो अच्छी कंपनी आप ज़रूर बने रह सकते हो। जैसे कंपनी के बिजनेस में परफॉर्मेंस में आपको रिकवरी देखने को मिल जाएगा, वैसे स्टॉक प्राइस में भी आपको रिकवरी देखने को मिल जाएगा। और खास करके किसी के पास अगर है नहीं तो अच्छे लेवल पे है आपके पास, तो आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर डिसीजन ले सकते हो। अगर आपको सेफली जाना भी है तो चाहो तो कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर देखने के बाद भी आप बहुत ही सेफली अपना डिसीजन आप ले सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो angel one लिमिटेड, अगर हम आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो लगभग पौने दो परसेंट की तेज़ी, पिछले पाँच दिनों की बात करें तो लगभग सेम पौने एक परसेंट की तेज़ी, और निचले स्तर से देखोगे तो चौबीस सौ तक आए थे, तो उस लेवल से स्टॉक ने थोड़ा बहुत रिकवरी ज़रूर दिखाया। बट पिछले दो दिनों से ये जो सत्ताईस सौ का लेवल है इसको बहुत अच्छी तरह से वो हमें रेसिस्टेंस के हिसाब से फेस करते हुए देखने को मिला, मतलब एक बहुत हर्डल बन चुका है। अगर सत्ताईस सौ या सत्ताईस सौ पचास को ब्रेक कर दिया उसके बाद एक और बड़ा मूव आपको आते हुए देखने को मिल सकता है। अगर आप इस चीज़ को टेक्निकली भी देखोगे तो आप देख सकते हो कि दो दिन से इस लेवल को सत्ताईस सौ पचास के लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहे हैं, बट ब्रेक नहीं कर पा रहे। बट ठीक है, ऐसे नहीं कि कोई परमानेंट लेवल है। इस लेवल को आज नहीं तो कल वो ज़रूर ब्रेक करके उसके बाद तीन हज़ार को भी ब्रेक करेगा, उसके बाद धीमे धीमे करके स्टॉक आपको फिर से रिकवरी होते हुए देखने को मिल जाएगा। अच्छी कंपनी, बहुत सॉलिड कंपनी है। इससे पहले भी जब 2000 के लेवल से गिरा था, तब यहाँ पे जब 2000 तक स्टॉक आए थे 1900 तक, तब बहुत टाइम लगा थे 2000 को ब्रेक करने के लिए। जैसे 2000 को ब्रेक किया सीधा 4000। तो ठीक है, कोई भी लेवल परमानेंट नहीं होता, ये हमें भी पता है। जैसे स्टॉक गिरा है वैसे स्टॉक आपको एक तरफा कम बैक भी करते हुए देखने को मिल जाएगा। तो कंपनी के नेक्स्ट मंथ बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि दो इवेंट होने वाले। एक तो कंपनी के मार्च मंथ के बिजनेस अपडेट जो कि हर मंथ हमें देखने को मिल जाता है, और शायद से अगले मंथ यानी कि अप्रैल मंथ में आपको कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर भी देखने को मिल सकता है। हमेशा कंपनी बहुत ही अर्ली स्टेज में अपना नंबर डिक्लेयर कर देते हैं, तो शायद से इस बार भी बहुत जल्दी पंद्रह से लेके बीस तारीख बीस अप्रैल तक कंपनी अपना नंबर भी प्रेजेंट करते हुए देखने को मिल सकता है। सॉलिड कंपनी, उम्मीद करेंगे कंपनी के इस बार के नंबर थोड़ा बहुत अच्छा है, थोड़ा बहुत भी अच्छे आ गया तो स्टॉक बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है तीस पैंतीस परसेंट, तो ईजिली आपको स्टॉक में अच्छे खासे बाइंग आते हुए देखने को मिलेगा और स्टॉक बहुत हद तक आपको रिकवरी करते हुए देखने को मिल सकता है सिर्फ और सिर्फ नंबर के बाद ही। तो है आपके पास बिंदास बने, अगर आपके पास है नहीं तो बहुत अच्छे खासे डिस्काउंट में मिलेगा। अगर आपको ब्रोकिंग इंडस्ट्री में जाना ही है तो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस angel one ही दे रहे हैं, तो बहुत अच्छे खासे डिस्काउंट में भी है। जो डिस्काउंट यहाँ पे दिया था, यहाँ पे दिया था, यहाँ पे दिया था, तो आप चाहो तो इसके बारे में फ्रेश एंट्री लेने के बारे में भी चाहो तो इसके बारे में डिसीजन आप ले सकते हो। अच्छी कंपनी बिंदा आप लॉस में भी इसमें बने रह सकते हो।